हेलो सर कैसे हो सर ठीक है अभी जिदर उदर सर बंद है सर आपको मुझे मिनना था और एक बात आप से कही नी थी सर आपको पता है कि हम वन बेज के फ्लैट में छोटे से रहते हैं हमका हमारा परिवार बहुत ही बड़ा है सर आप जमिंग के कापी अच्छे जानकार हो और सर बार को पता है कि अभी जोटे से मकान में रहना कितने बड़ी प्राब्लम है तो सर मैं चाहती हूँ कि फ्रोजेट हो और मेरा हो और मेरा प्रोजेट में एक दो एकर में में अपना मकान बना के फार्मिंग करू और वहां पे रहो सर मुझे कुछ बताएए आपने पिसली ब प्रोजेट पर कहा था कापी अच्छे कंपनी है जो पेलापूर में है अतिया गुरूप और आपने मुझे उसके बारे में कुछ बताई भी था पूरे डिटल्स नहीं बताई था सर अभी खास करके और डिटल्स पुछने के लिए मैं आपको मिलने के लिए आई हो सर मुझे मैं आपको जरूर बताऊंगा टीना आपको पता है पिछली बार मैंने बताई ता माण के बारे में आपको तो सभी पता है तो टीना ज्यादा देर मत कीजिए युकि बढ़ा प्रोजेट है क्रांती भुमी माण में और वहां पे जमिन लेने मतलब अपने लिए अभीमान औ बेड़कर जी ने वहां पे पानी का सत्याग्रव वहां पे किया था और ऐसे जगा पे वहां पे जमिन लेना मतलब महार क्रांती भुमी में वह अपने लिए गर्व की बात है तो टीना आपने सही सोचा और सही वक्त है जरूर आजी चले मेरे साथ और आजी अपना एक इकर का प्लाड बुक कीजिए आप आते समय अपने किवासी मतलब आदर काड़ दो फोटो प्यान काड़ और आप चेक भी लेके आईए चलो टीना